हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि दोस्तों मोबाइल फ़ोन के background में चल रहे दोस्तों एप्लीकेशन को बंद कैसे करते हैं। जैसे कि दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर बहुत ढेर सारी एप्लीकेशन है जो कि दोस्तों background में रन करती रहती है और आपका फालतू का इंटरनेट और दोस्तों बैटरी खत्म होता है। जिस एप्लीकेशन का दोस्तों हम लोग महीने में एक आध बार यूज करते हैं, बाकी दोस्तों पर डे वो हमारा बैटरी और इंटरनेट दोस्तों खर्च होता रहता है, background में चलता रहता है। तो दोस्तों ऐसे में आप इन्हें दोस्तों background में चल रहे एप्लीकेशन को दोस्तों बंद कैसे करोगे दोस्तों इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो सबसे पहले दोस्तों हर एक फ़ोन के अंदर एक सेटिंग होता है और इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि दोस्तों हर एक फ़ोन के अंदर अलग अलग सेटिंग होता है। जैसे कि दोस्तों ये फ़ोन realme है, ओप्पो में अलग होगा, वीवो में अलग होगा, samsung के अंदर अलग होगा। तो दोस्तों ऐसे में आपको टेंशन नहीं लेना है, मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जो कि दोस्तों हर एक फ़ोन के अंदर वर्क करेगा। किसी किसी फ़ोन के अंदर दोस्तों अबाउट के अंदर आपको बिल्ड नंबर मिल जाता है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। बट दोस्तों बहुत सारे फ़ोन में लोगों को ढूंढने में दिक्कत होती है, तो ऐसे में आपको क्या काम करना है कि ये जो सर्च बार होता है ना दोस्तों, आपको यहाँ पे सेटिंग का जो सर्च बार होता है यहाँ पे आने हैं और आपको BUILD आपको यहाँ पे इस तरह से बिल्ड लिखोगे ना और दे के स्पेस आपको दे के यहाँ पे नंबर लिख दोगे तो आपके सामने यहाँ पे बिल्ड नंबर आ जाएगा। आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इस बिल्ड नंबर पे दोस्तों आपको सात बार दबाओगे तो दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर डेवलपर मोड ओपन हो जाएगा। और दोस्तों आपको डेवलपर मोड के अंदर यहाँ पे अब दोस्तों ये जो डेवलपर मोड है ना, ये किसी किसी फ़ोन के अंदर एडिशनल सेटिंग में मिल जाता है। बट दोस्तों जिनके फ़ोन के अंदर एडिशनल सेटिंग के अंदर ये डेवलपर मोड ना मिले तो उन्हें क्या काम करना है कि फिर से यहाँ पे सर्च बार में आने हैं और उन्हें यहाँ पे DEVE यहाँ पे इस तरह से लिखोगे, डेवलपर ऑप्शन आपके सामने यहाँ पे इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों सबसे पहला यहाँ पे चीज़ है कि देखना है आपको कि आपके फ़ोन के अंदर background में कौन कौन सी ऐप रन कर रही है। तो इसके लिए दोस्तों आप यहाँ पे डेवलपर मोड को ऑन कर दोगे और नीचे आओगे, नीचे आओगे तो दोस्तों आपको यहाँ पे देखोगे तो दोस्तों यहाँ पे रनिंग सर्विस करके दोस्तों एक फीचर्स मिलेगा यहाँ पे, जो कि आपको देखने हैं उसके अंदर कौन कौन सी एप्लीकेशन background में रन हो रही है। यहाँ पे ऊपर से नीचे आओगे तो यहाँ पे रनिंग सर्विस दिख रहा है। यहाँ पे देखिए view and control service that you are currently running, तो यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने पता चल जाएगा यहाँ पे जो कौन सी एप्लीकेशन है background में रन हो रही है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो background में एप्लीकेशन रन हो रही है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको प्रोसेस में चल रहा है कौन कौन सी सर्विस यहाँ पे एक्टिवेट है और ये दोस्तों फालतू का बैटरी और इंटरनेट यहाँ पे खर्च कर रही है। तो दोस्तों आप इन्हें यहाँ पे दोस्तों स्लीप मोड में सुला सकते हो, बंद कर सकते हो। तो इसके लिए आप यहाँ पे एक एक को भी दोस्तों यहीं से आप बंद कर सकते हो। जैसे कि ये देखिए इस पे क्लिक करोगे तो यहीं से आप स्टॉप कर सकते हो।
तो दोस्तों यहाँ से बट स्टॉप नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे इतने ज़्यादा हैं कि आप एक एक करोगे तो आपको काफ़ी टाइम लग जाएगा। आपको बस करना क्या है कि इन्हें ऐसे ही छोड़ देना है, बैक कर देना है। यहाँ पे एक बार आपको बैक करना है, डेवलपर मोड के अंदर ही रहना है। आपको दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आना है। आप यहाँ पे नीचे आओगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको दिखेगा, जैसे कि मान लो यहाँ पे इनपुट दिख रहा है ना, ऐसे ही दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे आओगे तो ऐप करके दिखेगा, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। क्योंकि दोस्तों हमारे फोन के अंदर जो ऐप है ना, ऐप ही तो रन कर रही है। तो दोस्तों डोंट कीप एक्टिविटीज दोस्तों इस पे हम बंद करेंगे। सबसे पहले तो इसे बंद करेंगे ताकि कोई background में एक्टिविटी ना हो। इसके बाद यहाँ पे लिखा है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, इसको आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे स्टैंडर्ड लिमिट है। और दोस्तों यदि आप यहाँ पे नो बैकग्राउंड प्रोसेस करोगे तो दोस्तों बैकग्राउंड में अभी तो सारी एप्लीकेशन बंद हो जाएगी। बट दोस्तों क्या है ना कि वो जैसे ही आप यहाँ से बाहर जाओगे तो दोस्तों स्टैंडर्ड पे ही आपको क्लिक मिलेगा। तो आपको ये नहीं करना है, एट मोस्ट आपको वन प्रोसेस कर देना है यहाँ पे, यानी कि जो एप्लीकेशन चल रही है एक एक करके चले, एक ही चले, वन टाइम में वन ही एप्लीकेशन चले, जो आप यूज करो जिस टाइम वही सिर्फ एप्लीकेशन रन करे, बाकी दोस्तों वो स्लीप मोड में हो। तो आप यहाँ पे ऐसे सेट करना। अब इसके बाद दोस्तों एक और आपको अपने फ़ोन के अंदर सेटिंग करनी है, जो कि दोस्तों आपको अपने फ़ोन के अंदर प्ले स्टोर को ओपन करना है। सबसे पहले आप यहाँ पे प्ले स्टोर को ओपन करोगे और यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन को सर्च करना है जिसका नाम है एंड्रॉइड असिस्टेंट। दोस्तों आपको इसे ओपन करना है, दो एम बी की एप्लीकेशन है, बट दोस्तों देखिए इसकी डाउनलोडिंग कितना कमाल का ऐप है कि जो कि दोस्तों 10 मिलियन लोग इसे यूज कर रहे हैं। रिव्यू रेटिंग भी देख सकते हो। ओपन करना है फर्स्ट टाइम दोस्तों, जब ओपन करोगे तो दोस्तों आपके सामने ये ऐसा दिखेगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ सेटिंग और दोस्तों कुछ फीचर्स हैं जो कि दोस्तों आपको यहाँ पे सेट करना है। यहाँ पे दोस्तों प्रोसेस के अंदर आओ, ओके पे क्लिक करना है। कुछ यहाँ पे दोस्तों परमिशन वगैरह मांगेगा तो दोस्तों आपको दे देना है। यहाँ पे दोस्तों आपके सामने ये लोडिंग लेगा जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे आप देखोगे ना कि दोस्तों आपको यहाँ पे ये जो एप्लीकेशन है ना, यहाँ पे आपको इसे परमिशन दे देना है। परमिशन देने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से बैक आने हैं, बैक आने हैं, एक बार आपको फिर से बैक कर देना है। यहाँ पे दोस्तों जैसे ही बैक करोगे ना तो दोस्तों आपको यहाँ पे जितनी भी एप्लीकेशन दोस्तों आपके फोन के अंदर जितनी भी एप्लीकेशन है, जितनी भी एप्लीकेशन है दोस्तों वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेने हैं आपको। यहाँ पे जैसे मैंने दोस्तों यहाँ पे सेलेक्ट किया है, और आप यहाँ से दोस्तों यहाँ पे किल, ये जो आपको किल दिख रहा है ना दोस्तों, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक जैसे ही करोगे तो दोस्तों आपको यहाँ पे ओके फिर से करना है और दोस्तों ये आपका काम ऑटोमेटिक ही दोस्तों करना स्टार्ट कर देगा। इसके बाद दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है ना दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे आने हैं।
और आपको यहाँ पे डाउनलोड ऐप मिलेगा या फिर दोस्तों कुछ ऐसा मिलेगा जो कि दोस्तों आपको यहाँ पे पहचाने एंड्रॉइड असिस्टेंट लिखा होगा। आपको दोस्तों इस फीचर्स को यहाँ से इस तरह से ऑन कर देना है, ओके पे क्लिक कर देना है, बैक आ जाना है, यहाँ पे बैक आ जाना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे फिर से किल पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे देखो अपने आप ही दोस्तों ये सारी एप्लीकेशन को दोस्तों ये किल कर रहा है। यानी कि दोस्तों जो भी मैंने आपको यहाँ पे सेटिंग बताया है और इस ऐप के बारे में, अगर ये सारा प्रोसेस कर लेते हो तो दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर जो भी दोस्तों बैकग्राउंड में प्रोसेस चल रहा होगा दोस्तों वो बंद हो जाएगा। और दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर बैटरी प्लस इंटरनेट दोनों ही दोस्तों कम खर्च होंगे। और दोस्तों I hope कि जो मैंने आपको बताया है इस वीडियो के अंदर जो जानकारी दिया है वो पसंद आई होगी, हेल्पफुल रही होगी। तो दोस्तों आप लोग इस वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और दोस्तों अपने फैमिली परिवार में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मिलते हैं दोस्तों एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।